भारत के हम मूल निवासी है ये देश हमारा।
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सत श्री अकाल। मेरी सभी सिख कौम के जो बड़े बड़े नुमाइंदे हैं और बहुत बड़े बड़े जो रागी पाठी सभी जिन जिन स्टेट में रहते हैं, सभी से हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आने वाला जो वक्त है बहुत नाजुक चल रहा है और इसमें जो है BAMCEF जो भारत के अंदर काम कर रही है, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष मोहन मेश्राम जी हैं और वह बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत ही ईमानदारी से काम कर रहे हैं। तो मेरी सभी से, सभी सिख जत्थेबंदियों से रिक्वेस्ट है, चाहे वो वह किसी भी स्टेट के अंदर हों या ज़िले के अंदर हों, चाहे वह कर्नाटका के अंदर हों या महाराष्ट्र के अंदर हों, गुजरात के अंदर हों और बांग्लादेश, जहाँ तक भी सिख की पॉपुलेशन है, जहाँ तक भी सिख बसे हुए हैं, मेरी सभी से रिक्वेस्ट है आप सभी BAMCEF का साथ दें और जो आंदोलन लड़ रहे हैं इसमें आप सभी मिलके साथ दें, ताकि जो है गुरुओं और पीरों ने जो लड़ाई लड़ी थी ब्राह्मणों के खिलाफ, वो उसमें इस बार हम मुकम्मल हासिल, जीत हासिल कर सकें। आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। मैं इस करके बोल रहा हूँ कि गुरुओं की जो सोच थी वह झूठ के खिलाफ उनकी लड़ाई थी और झूठ सबसे ज़्यादा ब्राह्मणों ने पकड़ रखा है, आप सभी जानते हो। जैसे कि गुरु नानक साहब ने जनेऊ नहीं पाया और उसके बाद में जो ब्राह्मणवाद के साथ में टाकरा शुरू हो गया, तो तीसरे पातशाह के भी हो समय इन्होंने बहुत हरकतें करी हैं और पांचवें पातशाह जो गुरु अर्जन पातशाह जी हैं उनको इन्होंने ही शहीद करवाया है। ब्राह्मणों ने शहीद करने वाले तो मुसलमान थे और वह तो जो जालम थे, जो जालम तो जालम होता है, वो चाहे मुसलमान हो या कोई भी हो, उन्होंने शहीद किया, लेकिन शहीद करवाने वाले कौन थे? इनके पीछे ब्राह्मण का हाथ ही था। और दिल्ली दरबार में देखना पड़ेगा, दिल्ली दरबार ब्राह्मणों की संख्या कितनी थी। और उसके बाद में गुरु गोबिंद सिंह जी ने जो चौदह जंग लड़ी हैं, उनमें बारह जंग इनके खिलाफ थी, जो हिंदुओं के साथ लड़ी है, जो हिंदू राजे थे।
जबकि आप सभी जानते हो कि गुरु तेग बहादुर जी ने जो शहीदी दी है, वह इनके धर्म को बताने के लिए दी है, बचाने के लिए। और इसमें जो देखा है कि गुरु तेग बहादुर जी के जो जो उन्होंने शहीद किया है, कत्ल किया है गुरु तेग बहादुर जी का, उसके पीछे मुझे ऐसा लगता है ब्राह्मण जो बैठे थे, बावन बावन ब्राह्मण बैठे थे औरंगज़ेब के इसमें दरबार में, फिर भी उन्होंने ब्राह्मणों को नहीं बचा पाए। लेकिन मैं उस के पीछे नहीं जाऊंगा क्योंकि उसके पीछे बहुत किंतु परंतु खड़ा हो सकता है। तो हो सकता है कि इसके पीछे ब्राह्मणों का ये हाथ हो। और दसवें पातशाह के जो साहिबजादे हैं, चार साहिबजादे, जबकि आपको पता है कि दो साहिबजादे नींव नींव के अंदर चुने गए हैं और दो साहिबजादे जंग में लड़ते हुए शहीद हुए हैं। तो जो नींव के अंदर चुने गए हैं दो साहिबजादे छोटे छोटे, उनको आपको पता है कि जो काजी ने उनको माफ़ कर दिया था, लेकिन जो चंदू आ, क्या नाम उसका, सुच्चा आनंद जो भी था, उसने इसमें ज़बरदस्ती कह कर उनको शहीद करवाया, आप सभी जानते हो। तो इसमें जो है ना ब्राह्मणों का हाथ सौ परसेंट रहा है। और इस ब्राह्मण लड़ाई जो है झूठ के खिलाफ है, ना कि ब्राह्मणों के खिलाफ। ब्राह्मणवाद ने झूठ पकड़ रखा है। जैसे इंसान सांप को मारता है, अब सांप ने तो सांप को इस करके मारता है कि जहर है उसके अंदर, लेकिन सांप को नहीं पता होता जहर है। ब्राह्मणों को भी पता नहीं है कि उन्होंने झूठ पकड़ रखा है, लेकिन उनको उसको बचाने के लिए लड़ते हैं। तो उनको ये नहीं पता कि झूठ क्या है, सच क्या है। लेकिन गुरु की जो लड़ाई थी झूठ के खिलाफ थी। और दूसरी तरफ जो इस्लाम में जो खड़े हैं आपके साथ में, उन्होंने जो मोहम्मद साहब थे उन्होंने झूठ के खिलाफ लड़ाई लड़ी है। और जो जैन हैं उन्होंने झूठ के खिलाफ लड़ाई, मतलब कहने का मतलब ये है कि जितने भी महापुरुष भारत के अंदर पैदा हुए उनकी लड़ाई सबके झूठ के खिलाफ ही रही। और गुरु गोबिंद सिंह जी तक इन्होंने झूठ के खिलाफ लड़ाई है। अब झूठ ब्राह्मण ने पकड़ रखा है तो ब्राह्मण इसका जिम्मेदार है। और इसमें जो है मेरे मेरी सभी से गुजारिश है, मैं ये नहीं कहता कि आप उनका ज़रूर साथ दो, लेकिन सोच समझ के जो मूवमेंट चल रही है, गुरुओं ने कहा था, गुरु नानक पातशाह ने, नीचे अंदर नीचे जात नीची हूँ नीच, नानक तिनके संग साथ वडिया सिंह क्या रीस। नीचों के साथ, मतलब गुरु गोविंद सिंह जी ने भी यहाँ तक कहा है, जब लग खालसा रहे न्यारा तब लग तेज दियो में सारा। जब लग खालसा अलग है उसके साथ में उसका गुरु साहब का प्रताप है। और ये भी कहा है कि खालसा निर्धन को पाले, खालसा दुष्ट को गाले। तो दुष्ट कौन है? जो मजलूमों के ऊपर जुल्म करता है। और निर्धन कौन है? जो जुल्म जो जुल्म सह रहे हैं। तो जुल्म सहने वाले सिख भी हैं फिलहाल, और ईसाई भी हैं, मुसलमान भी हैं, S T S C O B C सभी के सब जुल्म सह रहे हैं ब्राह्मणों का। तो सबसे बड़ा दुश्मन ब्राह्मण है।
उसका हम सबने मिलकर मुकाबला करना है। और ये बामसेफ का जो तूफान आ रहा है, आने वाले टाइम में इसको उखाड़ कर फेंकेंगे। और सिख, मेरी सभी से रिक्वेस्ट है आप सभी से कि सिख जत्थेबंदियाँ इसका बामसेफ का साथ दें, ताकि इसको जो जंग है इस बार इसको आर पार की लड़ाई लड़ेंगे और इसको ख़त्म करेंगे, इसको सिस्टम को, और उखाड़ कर फेंकेंगे ब्राह्मणवाद को यहाँ से, तभी यहाँ शांति हो सकेगी। नहीं तो पाँच हज़ार साल से इन्होंने दगाबाजी कर कर के भारत को धोखा दिया, लोगों को धोखा दिया है। तो मेरी सभी सिख जत्थेबंदी से रिक्वेस्ट है, आप सभी BAMCEF का साथ दें। और इस बार सिख, आप सभी जानते हो कि ये लुक वार करते हैं, जिसने भी सिखों के सामने से वार किया है, सिखों ने उनको बर्बाद कर दिया, सिखों ने उनको उनसे जीत हासिल की है, जैसे अंग्रेज़ों के साथ में, उससे पहले मुसलमानों के साथ में। लेकिन ये जो दुश्मन है, इसने महाराजा रणजीत सिंह का राज भी तबाह किया है। तो मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, क्योंकि आप सभी जब समझदार हो तो इस बार लड़ाई लड़ रहे हैं आर पार की, तो ज़रूर साथ दें बामसेफ का। और बामसेफ के राष्ट्रीय अध्यक्ष waman meshram जी, उनकी बात पे यकीन करें, वो भी सच्चा इंसान हैं और पूरा पूरी लड़ाई ईमानदारी से लड़ रहे हैं। गुरुओं पीरों की जो लड़ाई है उसको लेकर आ रहे हैं। ये सिखों का फर्ज बनता था कि सिख सभी उनका साथ दें, सिख आगे होकर चलें, क्योंकि गुरुओं ने सभी को साथ दिया। पैंतीस महापुरुषों की वाणी गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर है, तो सभी इसका साथ दें। सभी को सत श्री अकाल। मुझे उम्मीद है कि आप सभी बामसेफ का साथ देंगे और इस हमेशा के लिए इस जंजाल को उखाड़ कर फेंकेंगे। सभी को सत श्री अकाल। Thank you.
Bharat के हम मूल निवासी, है ये देश हमारा।